अस्सलाम viewers, welcome to my channel domestic tailoring. आज हम फैंसी शर्ट पे खूबसूरत सी डिज़ाइनिंग करेंगे, तो आप वीडियो को कंप्लीट एंड तक देखिएगा। बहुत ही सिंपल और यूनिक डिज़ाइनिंग आज इस शर्ट पे हम करने जा रहे हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले राउंड में नेक कटिंग कर लेंगे। यहाँ पे मैं सवा तीन इंच पे मार्क करूँगी, यानी कि साढ़े छः इंच मुझे तैयार चाहिए, इसलिए मैं इसको सवा छः इंच पे मार्क कर लूँगी। और इसी तरह से लेंथ में भी मैं साढ़े छः लूँगी। अगर आप सात पे मार्क करना चाहें तो आप सात पे कर लें। इस तरह से इसका एक स्क्वायर शेप हम बॉक्स बनाएंगे। यहाँ पे भी हम सवा तीन पे मार्क कर लेंगे। ये इस तरह से स्क्वायर शेप बॉक्स बना लिया है। अभी यहाँ पे इसको मैं रखूँगी वन पॉइंट फाइव पे। मैंने इसको बहुत ज़्यादा डीप राउंड नहीं करना, इसलिए मैं इसको वन पॉइंट फाइव पे इधर मार्क कर लूँगी और इधर दोनों साइड्स पे मैं टू टू इंच पे मार्क कर लूँगी। यहाँ से हमने इसकी राउंड शेप बनानी है, इसलिए हम यहाँ से इसको मार्क करेंगे और इसी तरह से इस निशान को इन निशानों से मिलाते हुए इसकी राउंड सी शेप बना लेंगे। अभी आउटर साइड पे भी एक एक इंच पे हम मार्क कर रहे हैं। आप देख लें कि आप कितना कितना मार्क करेंगे। अभी ये जो हमने मार्क किया है, इन मार्क लाइंस को हम कटिंग कर लेंगे। ये देखें कितनी प्यारी सी परफेक्ट राउंड कटिंग हो चुकी है। अभी हम इसे फैब्रिक पे पेस्ट करेंगे। इस नेक लाइन में हमें ज़्यादा कटिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये हमने नॉर्मल नेक लाइन जितनी रखनी हो उतनी ही कटिंग करनी होती है। व्यूअर्स, ये नेक हमने फैब्रिक पे पेस्ट कर लिया है। अभी हम इस तरह से इसको फोल्ड करते जाएंगे और यहाँ पे एक सिलाई लगा लेंगे। व्यूअर्स, ये फैंसी शर्ट है जिस पे हमने नेक बनानी है। इस तरह की नेक लाइन ये फैंसी शर्ट्स पे बनी हुई बहुत प्यारी लगती है। इसकी हमने ऑलरेडी कटिंग की हुई है और इसको हमने साइड पे सिलाई भी लगा ली है। अभी हम इसको दूसरी साइड पे टर्न करेंगे। ये बुकरम के बिल्कुल साथ साथ हम मार्क कर लेंगे। बुकरम के बिल्कुल साथ साथ हम इस तरह से मार्क करेंगे कि यहाँ पे हमने इस मार्क लाइन को फॉलो करते हुए इस पे पाइपिंग अटैच करनी है। ये हमने मार्क कर लिया है। ये पाइपिंग है जो कि मैंने इस शर्ट पे भी अटैच करनी है और यही वाली मैं इस पे भी अटैच करूँगी। अभी इस तरह से रखेंगे इसको और यहाँ पे बिल्कुल इस तरह से किनारे किनारे पे सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पे फुटर मैंने चेंज कर लिया है, सिंगल फुटर के साथ लगा रही हूँ जिससे हम पाइपिंग लगाते हैं।
व्यूअर्स, ये सिलाई हमारी अटैच हो चुकी है। अभी हम इसे शर्ट के ऊपर पेस्ट कर लेंगे। इस तरह से शर्ट का सेंटर करके यहाँ पे मैंने नोचिस लगाए हुए हैं शर्ट को भी, और इसी तरह से जो हमने नेक तैयार की है इसको भी लगा लेंगे। हल्की सी व्यूअर्स इस तरह से अगर बुकरम के ऊपर भी सिलाई आ जाए तो कोई मसला नहीं है। जब आप उसको दूसरी साइड पे टर्न करके तुरपाई वगैरह करेंगे प्रेस करके तो बिल्कुल नीट फिनिशिंग आएगी। अभी ये हमने जो इस तरह से सेंटर किया है शर्ट का और नेक का, दोनों को आपस में मिलाते हुए यहाँ पे पहले सेंटर में एक सिलाई लगा लेंगे ताकि ये अपनी जगह पे फिक्स हो जाए, हिले नहीं। व्यूअर्स, इस सिलाई तक आके हमने यहीं से हमने दूसरी साइड को टर्न हो जाना है और जो सिलाई हमने पहले लगाई हुई है उसी को फॉलो करते हुए बिल्कुल उसके ऊपर ऊपर हमने सिलाई लगा लेनी है। इसी तरह हमने इस साइड पे भी सिलाई लगा लेनी है। व्यूअर्स, सिलाई हमने कंप्लीट कर ली है। अभी हम यहाँ से एक्स्ट्रा फैब्रिक को कटिंग करके राउंड में नोचेस लगा लेंगे। ये देखें, पाइपिंग भी अभी साथ एक्स्ट्रा कटिंग हो चुकी है। अभी इसे दूसरी साइड पे टर्न करके अच्छे से प्रेस कर लेंगे और तुरपाई कर लेंगे। ये देखें कितनी नीट सी पाइपिंग लग चुकी है। इससे एक ये भी फ़ायदा है कि ये देखें इसकी बारीक बारीक सितारी का काम था, अभी ये गले वगैरह पे चुभेगी नहीं और इससे नीट फिनिशिंग भी बहुत खूबसूरत आएगी नेक की, क्योंकि इसके साथ गोल्डन का जो कम्बिनेशन है वो बहुत ही अट्रैक्ट कर रहा है। व्यूअर्स, ये हमने नेक को तरपाई कर ली है। ये देखें इसकी पाइपिंग कितनी नीट और ब्यूटीफुल सी लग रही है। अभी हमने इसके अंदर जो डिज़ाइनिंग करनी है उसके लिए मैंने ये दो इंच विड्थ में एक लंबी स्ट्रिप काटी हुई है, उसको हम इस तरह से सिलाई करेंगे कि यहाँ पे दोनों साइड पे इस तरह इक्वली उसको अंदर की जानिब फोल्ड कर लेंगे और उसके बाद इस तरह से इसको फोल्ड करेंगे। करने के बाद यहाँ पे हम सिलाई लगा के ये स्ट्रिप तैयार कर लेंगे। ये मैंने जिस फैब्रिक से इनर बनाई है यानी कि स्लिप बनाई है, उसी फैब्रिक से मैं ये बना रही हूँ। ये कतान सिल्क का फैब्रिक है। व्यूअर्स, ये स्ट्रिप हमने तैयार कर ली है। ये हमें दो दो इंच की चाहिए। हमने यहाँ पे दो इंच पे इस तरह से एक कटिंग करेंगे, फिर उसी के इक्वल हम बाकी को भी कटिंग करते जाएंगे।
व्यूअर्स, ये स्ट्रिप्स हमने काट ली हैं नेक में अटैच करने के लिए और ये मैंने बारीक डोरी बनाई है। इसको बारीक बारीक सी सिलाई लगाई थी, इस तरह करके तिरछा कपड़ा ले लिया था और उसको इस तरह ज़्यादा बारीक भी नहीं लगाई, इस तरह से सिलाई लगा ली थी बारीक और फिर ये इस तरह से बारीक सी डोरी निकाल ली है। तो ये अभी इस नेक लाइन बनाना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम इनको इस तरह से फोल्ड करते हुए यहाँ पे सिलाई लगाते जाएंगे ताकि ये इक्वली एक दफ़ा से स्टिच हो जाएं, फिर हमें हर दफ़ा ये एडजस्ट करके रखनी नहीं, रखने की ज़रूरत नहीं होगी। जिस तरह ये एक हमने मशीन के अंदर रखी है, इसी तरह से इसको रखेंगे और इसको सिलाई करते जाएंगे। ये हमने इक्वल साइज़ की कटिंग की है। जब हम इस तरह से इनको एडजस्ट करके सिलाई लगाएंगे तो ये बिल्कुल भी हमें टेंशन नहीं होगी। इस तरह से तमाम डोरियों को स्टिच कर लेंगे। व्यूअर्स, ये सारी स्ट्रिप्स को हमने इस तरह से सिलाई कर लिया है। अभी हम यहाँ पे इनको सेंटर में इस तरह से कटिंग कर लेंगे। ये इन सबको हमने सेंटर से भी कटिंग कर लिया है। अभी हम नेक को सीधा करके रखेंगे इस तरह से। यहाँ पे हम वन वन इंच के फासले पे मार्क कर लेंगे। यूँ इस तरह से टॉप से हम स्टार्ट करेंगे मार्क करना, तो यहाँ पे हम वन इंच पे मार्क करेंगे। ये फुल नेक में हमने मार्क कर लिया है। अभी इस तरह से वन बाय वन लेते जाएंगे और इस तरह से नेक में स्टिच करते जाएंगे। व्यूअर्स, इसी तरह से हम फुल नेक में इनको अटैच कर लेंगे। व्यूअर्स, ये सारी पट्टियां हमने अटैच कर ली हैं। देखें दिखने में कितना खूबसूरत लग रहा है। अभी ये जो डोरी हमने बनाई थी उसको हम इन पट्टियों में से गुजार लेंगे। व्यूअर्स, ये देखें नेक लाइन कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ से डोरी जो है वो बैक नेक के साथ अटैच होगी और बाकी हमने इसमें से गुजार ली है। और देखें ये कितनी खूबसूरत लग रही है। मैं इस फुल शर्ट की डिज़ाइनिंग भी आपके साथ शेयर करूंगी, स्लीव्स पे भी बहुत खूबसूरत डिज़ाइनिंग करूंगी, वो भी आपके साथ शेयर करूंगी। मेरे चैनल पे विज़िट करके ज़रूर देखिएगा।
व्यूअर्स, ये देखें इस तरह से हमने इसके तीरे के साथ इसको ऊपर से स्ट्रिप को ज्वाइंट किया है।
उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, कमेंट्स करें और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।